हेलो बच्चों, स्वागत है आपका PIE CLASSES में। आज का टॉपिक क्लास टेंथ के लिए वर्कशीट नंबर, जैसे कि आपको दिखाई दे रही है, वर्कशीट नंबर थर्टी। देखो इसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों की वर्कशीट मैं आपको एक बार में ही बेटा बताने वाला हूँ। आपको दोनों प्रकार की वर्कशीट का टाइटल ऊपर दिखाई दे रहा है। ये दोनों वर्कशीट में आपको एक बार में ही समझाने वाला हूँ। जो इसमें टॉपिक दे रखा है Section Formula, और हिंदी में बोलेंगे इसको विभाजन सूत्र। तो विभाजन सूत्र जो इसमें समझाया गया है इस तरीके से, इस तरीके से ना बता के मैं इसको आपको अपनी ही लैंग्वेज में बता देता हूँ। इस तरह से आपको ज़्यादा करने की जरूरत नहीं है। मान लो कोई भी हमारे दो पॉइंट हैं इस टाइप से, ए और बी हमारे दो पॉइंट हैं। ये हमारे ए के निर्देशांक या कोऑर्डिनेट्स हैं, ये हमारे बी के निर्देशांक या कोऑर्डिनेट्स। मैं दोनों लैंग्वेज में बोल रहा हूँ। इनको एम वन रेशियो, यानी एक पी पॉइंट ऐसा है इस लाइन पर जो इस पूरी लाइन को M one ratio M two में डिवाइड कर रहा है। ये M one ratio M two में इस लाइन को डिवाइड कर रहा है। तो हमें पी के कोऑर्डिनेट्स यानी पी के निर्देशांक या कोऑर्डिनेट्स ऑफ पी, हिंदी वाले हिंदी वाला पोर्शन लिखेंगे और इंग्लिश वाले इंग्लिश जो मैंने ब्रैकेट में लिखा है वो लिखेंगे खाली। तो देखो कैसे निकालेंगे। सबसे पहले ये जो पहला रेशियो का जो पहला पार्ट है, इस पार्ट को हम इधर वाले एक्स कोऑर्डिनेट से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी एम वन को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स टू से। तो इधर आ गया एम वन एक्स टू, बीच में प्लस का निशान। अब जो दूसरा वाला है उसको पहले वाले से करेंगे, तो यानी फर्स्ट को दूसरे, देखो यानी पहले हमने कौन सा करा, दिस पोर्शन, पहले हम राइट साइड में जाएंगे, एम वन को एक्स टू से करा, फिर दूसरे वाले करेंगे। अब करेंगे हम एम टू को एक्स वन से, और नीचे तो M one plus M two आना ही आना है, सम, सम ऑफ रेशियो आना ही आना है। ये एक्स कोऑर्डिनेट आ गया हमारे पास इसका। सेम यही काम हम वाई के साथ करेंगे। अब एम वन को हम मल्टीप्लाई करेंगे वाई वन से, यानी एम वन को वाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे, एम वन को वाई टू से और एम टू को वाई वन से। इस टाइप से हम इसको M one plus M two, नीचे तो यही रहना। तो ये हमारा एक्स निर्देशांक या एक्स कोऑर्डिनेट किसका, पी का, ये पी पॉइंट क्या आ गए, और ये हमारा वाई का। तो इस तरह से हम ये फाइंड आउट कर सकते हैं। अभी एग्जाम्पल कर लेंगे, एग्जाम्पल में आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। अब इसी का मैं एक एप्लीकेशन बता देता हूँ। अगर ये जो पॉइंट पी है, ये पॉइंट पी सेम रेशियो में डिवाइड करें, यानी ये मिड पॉइंट हो। सेम रेशियो का मतलब ये है, जो ये ए बी तुम्हारे पास लाइन है, ये ए है, ये बी है, और पी जो है तुम्हारा मिड पॉइंट हो गया। सेम रेशियो का मतलब है वन वन रेशियो में, यानी एम वन की वैल्यू भी वन और एम टू की वैल्यू भी वन। अगर एम वन और एम टू देखो हम यहाँ वन वन रख देंगे तो एम वन हट जाएगा, इधर से सिर्फ एक्स टू बचेगा और उधर से एम टू हट जाएगा क्योंकि एम टू की वैल्यू वन हो गई तो एक्स वन बचेगा, नीचे वन प्लस वन यानी टू, ऐसे इधर आ जाएगा y two plus y one बटे टू। इसको थोड़ा सा रीअरेंज करके सही से लिख दो, x one plus x two बटे टू और y one plus y two बटे टू। ये कब यूज करना है हमें, जब P जो है मिड पॉइंट हो, ठीक है। If P is mid point तभी हमें इसको यूज करना, अदरवाइज हमें इसे यूज नहीं करना है। चलो करते हैं एग्जाम्पल। तो देखिए ये हमारा एग्जाम्पल है, दोनों लैंग्वेज का मैंने आपको निकाल दिया है। एक क्वेश्चन मैं पढ़ लेता हूँ। कहता find the points P which divides the this line segment, यानी ए और बी के कोऑर्डिनेट दे रखे हैं और ये रेशियो इनको दे रखा है। ऐसे ही हिंदी में दे रखा है कि P के बिंदु P ज्ञात कीजिए जो रेखाखंड ए बी के निर्देशांक ये हैं और उसको दो अनुपात सात में ये इसको डिवाइड कर रहा है। तो आइए मैं इसको क्वेश्चन को आपको करके दिखाता हूँ। सीधे सॉल्यूशन हम यहाँ पर करेंगे। जो इन्होंने सॉल्यूशन कर रखा है इसकी तरफ आप ज़्यादा ध्यान ना दें। तो हमारे पास ये पॉइंट है, एक ए है और एक हमारे पास बी है। तो ए और बी के कोऑर्डिनेट्स क्या थे, माइनस के, इसके कोऑर्डिनेट्स थे माइनस के छः और ये हो गया हमारा दस, और इसी टाइप से इसके हो जाएंगे थ्री और माइनस के एट। एक पॉइंट पी है जो दो अनुपात सात में इसको, ये दो और ये सात, इस तरह से आप फिगर इसको बना लो। तो अब वही काम, अब हम P के पॉइंट, P के हमें क्या निकालने हैं, कोऑर्डिनेट्स। तो क्या लिखेंगे, बिंदु P या P के निर्देशांक, वही तरीके से हिंदी वाले लिखेंगे P के निर्देशांक और इंग्लिश वाले लिखेंगे कोऑर्डिनेट्स, कोऑर्डिनेट्स ऑफ P। तो क्या आएंगे देखो, वही सबसे पहले हम क्या करते थे, एम वन, ये अब ये हमारा एम वन है, ये हमारा एम टू है, ये एक्स वन वाई वन है और ये दोनों हमारे एक्स टू वाई टू हैं। तो एम वन की मल्टीप्लाई एक्स टू से होती थी, एम वन यानी टू, टू की मल्टीप्लाई किससे होगी, थ्री से। तो दो को जब छः से मल्टीप्लाई करोगे, ब्रैकेट में लिखते चले जाओ, टू इंटू थ्री प्लस और सेवन की मल्टीप्लाई माइनस छः से, सेवन की मल्टीप्लाई माइनस छः से, नीचे तो टू प्लस सेवन आना ही है। ऐसे ही अब टू की मल्टीप्लाई वाई वन से, तो टू की मल्टीप्लाई माइनस एट से हो जाएगी, टू की मल्टीप्लाई किससे होएगी, माइनस एट से। फार्मूले के अकॉर्डिंग चल रहे हैं हम, बीच में प्लस। अब सेवन की मल्टीप्लाई देखो, टू की मल्टीप्लाई तो हो गई, अब सेवन की मल्टीप्लाई इससे किससे, टेन से, नीचे टू प्लस सेवन हमारा स्टार्टिंग में चल ही रहा है। तो देखो छः माइनस के फोर्टी टू बटे नाइन और माइनस के सिक्सटीन प्लस के सेवेंटी बटे नाइन। तो फोर्टी टू में से अगर छः आप माइनस करोगे तो थर्टी सिक्स आ जाएगा माइनस के, तो माइनस के थर्टी सिक्स अपॉन नाइन, और इधर क्या आ जाएगा, अगर आप इसको माइनस करोगे सिक्सटीन को तो फिफ्टी फोर आ जाएगा, प्लस के फिफ्टी फोर अपॉन नाइन। तो नाइन से दोनों कट जाएंगे, यहाँ माइनस फोर आ गया और इधर हमारा नहीं ये हमारा सिक्सटीन, एक सेकेंड, माइनस के सिक्सटीन प्लस के ये आ गया हमारे पास सेवेंटी। तो नाइन से ये कितने बार कटेगा, ये आ गया हमारा सिक्स। तो फोर माइनस के फोर और सिक्स हमारे इस वाले पी पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स आ गए। इतना ही आपको लिखना है, इससे ज़्यादा आपको नहीं लिखना है। आइए जो आपको वर्कशीट में आपको टेबल दे रखी है उस टेबल में मिड पॉइंट या मध्य बिंदु हम कैसे निकालेंगे वो आपको मैं समझाता हूँ। कोई सी भी एक इंग्लिश या हिंदी की कोई सी भी ले लेते हैं इसमें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। तो ये देखिए हमने हिंदी वाली टेबल ले ली है, इंग्लिश वाली टेबल ले लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस सिर्फ ये ऊपर की ये चेंज है, ये हमारा सीरियल नंबर, ये हमारे एंड पॉइंट्स, ये कोऑर्डिनेट्स और ये मिड पॉइंट्स लिखा हुआ है इंग्लिश वाली में। तो देखो एक क्वेश्चन उन्होंने करके दिखा रखा है, ये हमारे एक्स वन वाई वन होते हैं तो एक्स वन की वैल्यू और ये वाई वन की वैल्यू अलग अलग कर दी। ये दोनों हमारे एक्स टू वाई टू होते हैं, यहाँ एक्स टू की वैल्यू अलग और ये वाई टू की वैल्यू अलग इसमें लिख दी। फार्मूला क्या होता था मिड पॉइंट्स का हमारा, होता था एक्स वन प्लस के एक्स टू अपॉन टू और Y one plus Y two upon two. ये मैंने स्टार्टिंग में बता दिया था Section Formula के साथ। तो देखो कैसे करा, X one plus X two यानी कि ये दोनों चीज़ें इनको लिख दे लिख सकते हैं माइनस के तीन और ये दूसरा भी माइनस के पाँच ही है तो प्लस की तो ज़रूरत ही नहीं है, और चार जमा छः बटे दो। देखो ऊपर ये माइनस आठ हो गया तो माइनस आठ बटे दो यानी माइनस के चार आ गया, और इधर दस हो गया ऊपर ये, और दस को दो से भाग करेंगे पाँच, तो यही हमारे निकाल के दिखा रखे हैं। सेम यही काम करेंगे, ये हमारा चार हो गया, ये पाँच, X one Y one X two Y two, minus के चार और सात। ओके, तो चार प्लस चार, ये इन दोनों को ऐड करेंगे, चार माइनस चार बटे दो, इधर इन दोनों को ऐड करेंगे, पाँच जमा सात बटे दो, तो चार में चार का जीरो, जीरो को दो से भाग करोगे जीरो ही आएगा, पाँच जमा सात बारह, बारह को दो से भाग करोगे छः आएगा। तो ये आ गया इस टाइप से हमारा। एक और मैं करके दिखाता हूँ, फिर चौथा अपना आप कर लेना। ये सेवन हो गया, इधर ये सिक्स हो गया, माइनस तीन हो गया और ये चार हो गया। इन दोनों को ऐड करो भाई, सेवन माइनस थ्री करना तो ऐड है लेकिन क्योंकि माइनस लगा हुआ है इसलिए माइनस आ गया है, छः जमा चार बटे दो, तो सात में से तीन गए चार, चार को दो से भाग करा दो, छः जमा चार दस, दस को दो से भाग करा पाँच। तो इसी टाइप से ये वाला तुम अपने आप करोगे। आइए अब करते हैं ट्राई योर सेल्फ। तो देखिए ट्राई योर सेल्फ या स्वयं प्रयास करें हमें, आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों के क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहे हैं। कहता है कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं हमें उस पॉइंट के, ठीक है, find the coordinates of the point which divides इन दोनों के ज्वाइनिंग को, ठीक है। मान लो ये ए है और ये हमारा बी है, तो ये दो रेशियो तीन में ये इसको डिवाइड कर रहा है। हिंदी में पढ़ेंगे उस बिंदु के निर्देशांक ज्ञात करो जो बिंदुओं यानी ये वाला बिंदु इसको ए मान लिया, ये वाला बिंदु इसको बी मान लिया, मिलाने वाले रेखाखंड को दो अनुपात तीन में विभाजित करता है। तो वही Section Formula या विभाजन सूत्र इसमें प्रयोग होने वाला है हमारा। तो देखो सबसे पहले ऊपर लिख देना According to question let A B, ठीक है ना, ए बी हमारे पॉइंट्स थे, ये हमने लिख दिए यहाँ पर। देखो ये ए दिखा दिया हमने, इधर ये बी दिखा दिया। चित्र बनाना ज़रूर बनाया करो, उससे बहुत आसान होता है और मार्क्स अच्छे मिलते हैं। ये हमारा पी पॉइंट है जो इसको टू रेशियो थ्री में हमने लिख दिया। ये हमारा एम वन और ये हमारा एम टू, इधर ये एक्स वन वाई वन हो गए, इधर ये एक्स टू वाई टू हो गए। अब वही करना, एम वन की मल्टीप्लाई किससे करनी है पहले, एम वन की मल्टीप्लाई एक्स टू से, यानी दो की मल्टीप्लाई चार से, तो दो की मल्टीप्लाई हम करेंगे चार से। हिंदी वाले सिर्फ इतना पोर्शन लिखेंगे और इंग्लिश वाले इंग्लिश वाला पोर्शन लिखेंगे, बस मैंने दोनों को एक में बता दिया है। प्लस अब थ्री की मल्टीप्लाई सेवन, सॉरी थ्री की मल्टीप्लाई माइनस वन से, यानी एम टू की एक्स वन से, थ्री की मल्टीप्लाई माइनस वन से, और नीचे तो टू प्लस थ्री आना ही है। ऐसे इधर अब टू की मल्टीप्लाई माइनस थ्री से, क्योंकि वाई वाला निकाल रहे हैं, तो टू की मल्टीप्लाई माइनस थ्री से, प्लस इधर थ्री की मल्टीप्लाई सेवन से, थ्री की मल्टीप्लाई सेवन से, नीचे टू प्लस थ्री हमारे पास आ गया। ये आ गया एट माइनस थ्री, नीचे फाइव है, इधर ये माइनस सिक्स हो गया और प्लस के ट्वेंटी वन, नीचे फाइव है। तो देखो ये क्या आ जाएगा, eight minus three five upon five, और इक्कीस में से छः माइनस हो जाएंगे तो पंद्रह अपॉन फाइव। तो ये पहले वाला फाइव से फाइव कट गया वन, दूसरे वाला कट गया थ्री, तो वन और थ्री उस पॉइंट के हमारे कोऑर्डिनेट्स हैं जो हमें फाइंड आउट करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं अब। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कहता find the ratio in which line segment joining the points, यानी ये जो पॉइंट है ये ए और बी इनको ज्वाइन कर रखा है और इस पॉइंट से डिवाइड किया जा रहा है, यानी कि इस बार हमें रेशियो निकालना है। पहले हमें रेशियो दे रखा था और हमें निकालना क्या था, हमें पॉइंट निकालना था, अब हमें रेशियो निकालना है। देखो हिंदी वाले में भी देखो कहता वह अनुपात ज्ञात कीजिए जिसमें रेखाखंड को मिलाने वाले बिंदुओं, यानी इसको ए मान लो, इसको बी मान लो, ये हमारा कोई पी बिंदु है, ये पी बिंदु उस अनुपात में जिसमें विभाजित करता है वो हमें फाइंड आउट करना है। ये मैं आपको बना के दिखा देता हूँ। ये ए, ये बी हमारे पास हो गए माइनस के तीन और दस, और ये हो गया हमारा छः और माइनस आठ। एक बिंदु हमारा पी है, ये हमारा क्या आ गया माइनस एक और छः, ये बिंदु हमारा क्या है पी। अब हमें एम वन और एम टू इनकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो क्वेश्चन हमारा टू है, तो क्या लिखेंगे, माना पी, पी क्या है एक और छः, लाइन या रेखा ए बी ए बी को M one ratio M two में विभाजित करता है, विभाजित करता है। ये तो हिंदी वाले बच्चों के लिए हो गया। अब इंग्लिश वाले बच्चे क्या लिखेंगे, इंग्लिश वालों की भी लाइन लिख देता हूँ मैं, लेकिन आप जब अपनी कॉपी में उतारोगे तो हिंदी वाले हिंदी वाली लाइन उतारना और इंग्लिश वाले इंग्लिश वाली। वे क्या लिखेंगे, let point P minus one six divides the line A B in ratio M one ratio M two. ठीक है, इतना करते हैं। अब वही तरीका क्या था हमारा, P के निर्देशांक या P के कोऑर्डिनेट्स। ठीक है, तो अब P के निर्देशांक या कोऑर्डिनेट्स ऑफ P, वही फार्मूला क्या होगा, m1 की मल्टीप्लाई सिक्स से तो सिक्स एम वन बन गया, एम टू की मल्टीप्लाई माइनस थ्री से तो माइनस के थ्री एम टू हो जाएगा, और नीचे M one plus M two हमारा आएगा ही। ऐसे ही अब एम वन की मल्टीप्लाई माइनस एट से तो माइनस के एट एम वन बन गया, एम टू की मल्टीप्लाई टेन से तो प्लस के टेन एम टू। मल्टीप्लाई करने से जो चिन्ह आ रहा है वही चिन्ह आप रहने दोगे, साइन यानी कि, और नीचे M one plus M two. Okay, इतना क्लियर है। हमें P के कोऑर्डिनेट्स पता थे, क्या थे, माइनस एक और सिक्स थे, और इसमें कोमा लगा के ये वैल्यू एज इट इज हम यहाँ उतार लेंगे, ये वैल्यू अब एज इट इज. अब देखो जब दो पॉइंट हमारे इक्वल हैं तो यानी जो एक्स वाला पोर्शन है वो एक्स वाले पोर्शन के इक्वल होगा, वाई वाला जो पोर्शन है वो वाई वाले के, तो कोई सा भी एक पोर्शन आप इक्वल रख लो। ठीक है, नाउ अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, अब कोई सा भी पोर्शन आप लिखो, यानी माइनस एक को मैं इक्वल रख लेता हूँ सिक्स एम वन माइनस के थ्री एम टू बटे M one plus M two. कोई से भी पोर्शन को आप इक्वल रख लो, वहाँ से तुम्हारा रेशियो आ जाएगा। अब क्या करें भाई, क्रॉस मल्टीप्लाई, बहुत से टीचर्स के रेशियो वन मान के भी कराते हैं, हमने एम वन एम टू ही रखा क्योंकि फिर उसमें डिफरेंट हो जाता थोड़ा। अब ये बिल्कुल सेम चल रहा है काम। तो क्रॉस मल्टीप्लाई देखो, जब माइनस वन की आप इससे मल्टीप्लाई करोगे तो दोनों ही माइनस के बन जाएंगे, माइनस वन, जब हम इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस वन और माइनस एम टू, क्योंकि माइनस की मल्टीप्लाई दोनों से होएगी, और इधर वन की मल्टीप्लाई जब इससे ऊपर होगी तो कोई डिफरेंस ही नहीं आना, सिक्स एम वन माइनस के थ्री एम टू। अब क्या करें, एम वन वालों को तो इधर लिया और एम टू को हम इधर ले आते हैं, तो इधर एम वन पहले से ही है, माइनस के सिक्स एम वन और आ गया, माइनस के थ्री एम टू तो पहले से ही था और हमारे पास एम टू उधर चला गया तो ये प्लस का हो गया। देखो माइनस के एम वन और माइनस के सिक्स एम वन तो ये हो गया माइनस के सेवन एम टू, और इधर आ गया माइनस के टू एम टू, यानी माइनस के थ्री में से प्लस के वन माइनस हो गया। ये वही है जैसे कि माइनस के थ्री एक्स और प्लस के एक्स, तो क्या आएगा माइनस के टू एक्स, इधर क्या था माइनस के एक्स और माइनस के सिक्स एक्स, क्या आ गया माइनस के सेवन एक्स, वही चीज़ है, माइनस से माइनस कट गई, सॉरी ये एम वन था इधर। अब एम टू को देखो एम वन है इधर, एम वन के नीचे तो आ गया हमारा एम टू, और उधर टू था, टू के नीचे ये सेवन उधर चला गया, ओके, तो आ गया रेशियो, यानी M one ratio M two कितना आ गया two ratio seven, and this will be your answer. तो उम्मीद करता हूँ सारे क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। इनको अपनी कॉपी में कीजिए और अपने अपने टीचर को व्हाट्सएप पर सेंड कीजिए। धन्यवाद।